नमस्कार, क्या आप तयार है आज की रेसिपी के लिए? आज की रेसिपी बहुत ही ट्रेंडिंग रेसिपी होने वाली है क्योंकि हम बना रहे हैं एक स्ट्रीट स्टाइल कोरियन चिली गालिक पटेटो स्टाटर जानती हूं नाम बहुत लंबा चाड़ा साय है लेकिन यकीन मानिए रेसिपी बहुत ही इजी है और बने की केवल 10 मिनट के अंदर और वो भी दो ऐसे इंग्रेडियन्स के साथ जो आमोमन घर पे हमेशा अवेलेबल होते हैं और बिलीव में, इट इस बेडर दन नूडल्स और पास्ता सबको इतनी पसंद आएगी कि सब बोलेंगे भाई पहले क्यों नहीं बताया अब बता रहे हूं न तो फिर चलिए शुरू करते हैं ये क्विक एन इजी स्टार्ट की रेसिपी और हमेशा की तरह रेसिपी के साथ होगे कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स जसे ये रेसिपी बनेगी परफेक्ट तो सबसे पहले जान लेते हैं हमारी आज की रेसिपी के इनग्रेडियेंस आलू की रेसिपी है तो मुझे चाहिए होंगे आलू तो मैंने यहां तकरीबन 400 ग्राम आलू ले लिए हैं और इनको मैं पहले बॉइल करने चड़ा दूँगी बॉइल करने चड़ा रही हूं और इनने पील क्यों कर रही हूं यह है आपकी टिप नमबर वान आप दे डे आलू को हम होल बॉइल नहीं करेंगे छोड़े पीसे में कट करके बॉइल करेंगे क्यों? विकूज वी वान टू एंशूर कि हमारा अलू अच्छे से पक तो जाए लेकिन अलू ओवर कुक नहीं होना चाहिए इसलिए एंशूर का लीजे का कि पटेटोस पे कहीं भी छिलका ना रह जाए तो पील थे में वेरी वेल तो पोटेटोस दन अब इन पोटेटोस को हम कट कर लेंगे वन इंच के पीसे में पोटेटोस अलसो कट नव लेट्स पुट थेम इन पान टू बॉइल तो ध्यान आपको इस बात का देना है कि इन्हें प्रेशर को खम नहीं करेंगे जैसे मैंने बताया काड करके तब पकाएंगे तो पोटेटोस कोगड लेकिन ओवर कोगड ना हो तो जब तक मेरे पोटेटोस बॉइल होते हैं आप मुझे यह बताये कि आपने अभी तक मेरा चानल सब्सक्राइब किया है कि नहीं क्या भाई नहीं क्या है तो जल्दी से कर लीजे ना तभी तो इतनी बहदरीन सी रेसिपी आप तक में ला पाऊंगी और याद है ना आपको अगर आप यह बेल आइकन दबाते हैं तो मेरी हर नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुचेगा तुरन एंड में लाइक ज़रूर कीजेगा और कॉमेंट करके मुझे बतायेगा कि यह Korean style street food यानि कि यह जो नए नराले से starters है यह आपको कैसे लगे 7-8 minutes done आप चेक कर लिया जाए हमारे potatoes को खुए की नहीं हुए potatoes को खुचे हैं आपका fork potatoes के through easily जा रहा है लेकिन आप देखेंगे कि यह disintegrate नहीं हो यानि कि बिखर नहीं रहा है at this stage gas को कर देंगे हम बंद और इन potatoes को चान करके निकाल लेंगे चन्नी पे हम क्यों निकाल रहे हैं ने यह भी बताती हूँ क्योंकि यह है आपकी अगली tip यानि कि tip number two of the day potatoes को हमको करना है mash और इन mashed potatoes का चाहिए हमें एकदम fine mash जिसमें कोई भी lumps नहीं रह जाने चाहिए इसलिए हम क्या करेंगे इन potatoes को एक चन्नी से चान लेंगे ताकि एकदम fine mash हमारे पास ready हो जाए now with the back of a spoon मैं इसे इस चन्नी से ऐसे पास करती जाओंगी so that I will have a fine mash coming out आप mash को नीचे से clean करते जाए so that it makes a space for more mash और ध्यान रखिएगा कि इस काम को हमें करना है जब हमारे आलू गरम होगे न तभी आलू को ठंडा नहीं होने देंगे नहीं तो आप जानते क्या होगा यह potatoes एकदम mushy हो जाएंगे और gooey हो जाएंगे and as a result आपका जो dough बनेगा न उसको बहुत जादा flour की ज़रूद पड़ेगी बाइंड करने के लिए potato जब mash हो जाएगा तब हम इसमें add करेंगे corn flour कितना corn flour? 400 ग्राम अगर मैंने इसमें आलू लिया है तो मुझे चाहिए होगा तकरीबन 7 cup जी हाँ, सवा cup corn flour अब corn flour और potatoes को आप हापस में mix कर दीजिए मिला दीजिए जब potatoes और इसी के साथ साथ corn flour अच्छे से mix हो जाएगा तब मैं इसमें add करूंगी पानी अच्छा इसमें तकरीबन 1.500 ग्राम तक पानी जाएगा यानि कि एक छोटे cup का size या फिर 3-4 जो हम ये measuring cup इस्तमाल करते हैं वो वाला cup अब अलग अलग potatoes, अलग अलग आलू का जो moisture होता है उनके अंदर जो पानी मौजूद होता है वो अलग अलग होता है इसलिए एक अठा सारा पानी नहीं add करेंगे थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी आड़ करेंगे और इसको एक एकदम soft dough की तरह से गूल लेंगे ऐसा soft dough जिसमें cracks बिलकुल नहीं होने चाहिए तो अब 100 ml पानी मेनग इसमें already add कर दिया है थोड़ा और add किया जाए तो यह देखिए एक smooth सा dough हमारे पास तयार हो गया once your dough is ready मैं एक bowl में यहाँ पर थोड़ा सा oil ले ले रही हूं और अपने हाथों को हलका सा grease करके यह देखिए अब इसकी छोटी-छोटी balls ब्रेक कर लेते हैं roll these balls तो आप notice करेंगे कि यह तक्रीब इंच की मैंने एक bowl बना ली है अब क्या करेंगे हम अब देंगे इसको एक shape mushroom के जैसी shape जानते हैं किसके साथ एक काज की bottle के साथ so all I am going to do is this bottle का जो यह end है मैं पहले इसे थोड़ा सा oil में डिप कर दूगी इसे करने से इसके ऊपर मेरा जो दो है वो चिपके का नहीं now just press this in और यह देखे mushroom shape के हमारे potato starters ready हो जाएंगे ऐसे ही और हम अपने mushrooms को potato mushrooms को शेफ कर लेते हैं हर बार आप अपना हाथ थोड़ा सा grease कीजिए और तब उठाए अपना potato mixture और इसी तरह से हर बार bottle की tip को भी आप grease कीजिए यानि की oil में dip कीजिए और फिर इसे shape कीजिए और ध्यान इस बात का रखिएगा कि आप बहुत बड़ी balls मत बनाईएगा वाई क्योंकि जब हमें इसे पकाएंगे न तो यह फूल के और बड़ी हो जाएंगी अगर आपका dough बहुत ठंडा हो जाएगा आप नोटिस करेंगे कि हो सकता है यह थोड़ा थोड़ा फटने लग जाए इन डाट केस अगर आपके पास microwave हो तो 30 seconds के लिए अपने dough को microwave कर दीजेगा ताकि वो फिर से थोड़ा सा warm हो जाए वाउम dough से अपने starters को shape out करना बहुत असान हो जाता है तो यह देखिए almost 20 pieces of potato mushrooms I have ready over here और इसी के साथ साथ आप notice करेंगे कि मैंने यहाँ पर पानी उबालने के लिए भी चड़ा दिया है एक कड़ाई में धाने इस बात करकता है कि हमको कड़ाई या पतीला जो भी लेंगे न वो बड़े size का चड़ाना है क्योंकि जब यह potato mushrooms इसके अंदर जाएंगे यह फैलेंगे तो उनको पकने के लिए और फैलने के लिए काफी जगा मिल जाने चाहिए पानी जब एक तेज उबाल पे आ जाएगा ना तब इसमें आड़ कर देंगे हम अपने potato के pieces इस वक्त आपका पानी जो है ना वो fast boil पे होना चाहिए तेज उबाल पे होना चाहिए और एक एक करके ही मैं इसलिए डाल रही हूं ताकि एक अठा अगर मैंने सारे pieces उबलते हुए पानी में डाल दिये तो पानी का तापमान कम ना हो जाए अब कितनी देर के लिए हमें इन pieces को को करना है तक्रीबन दो से धाइब मिनिट के लिए हम इसे को कर लेंगे और आप नोरस करेंगे कि को कोने के बाद यह ऊपर तैरने लग जाएंगे और यही है आपकी tip number three of the day ध्यान रखेगा जब इस surface पे float करेंगे तैरेंगे तब हम इने निकालेंगे बाक आप दिस स्पून के साथ इन्हें हलका सा आप पुश कर दीजे ताकि यह थोड़ा सा रोल ओवर कर जाएं जानते हैं मैं आपसे यह क्यों कहा था कि इस बेटर देन पास्ता और नूडल क्योंकि आक्चुली इटली में एक ड्रिश बनती है जो इसी तरह से potato mash में फ्लार मिलाके बनाई जाती है उसे कहते हैं नौकी लेकिन नौकी में फ्लार यानिकी मैदा मिलाया जाता है और हमने यहां मिलाया है कॉन स्टाच यानिकी कॉन फ्लार बस इतना ही फरक होता है बाकी रेसेपी काफी कुछ सिमिलर होती है हां उसमें potatoes को सीजन जरूर किया जाता है थोड़ा सा नमक थोड़ा सा नटमेग यानिकी जाइफल के पाउडर के साथ यहां हमने इसमें कोई नमक नहीं चॉप कर लेती हूं स्प्रिंग आनियन का हमें सिरफ ग्रीन चाहिए वाइट हम इस्तमाल नहीं करेंगे इसे बहुत फाइन चॉप कर लीजे देखे स्लोली अब यह पीसेज उपर फ्लोट करना शुरू हो गए हैं धाई मिनिट के बाद इन्हें निकाल लेंगे हम एक बोल में जिसमें है मेरे पास आइस वोटर यानि कि बरफ के पानी में ऐसा करने से क्या होगा इनका जो कोकेंग प्रोसेस है वो रुक जाएगा और यह और ओवर को नहीं होंगे इसे ठंडा करके हम निकाल लेंगे एक और बोल में इधर यहां पर जैसे यह ठंडे हो जाएंगे आप नोटिस करेंगे कि यह नीचे सेटल हो जाएंगे नीचे बैठ जाएंगे अब इन्हें आप ड्रेन आउट कर लीजे और गेदम आउट इन आ बोल तो यह रेडिय हो गए हमारे बेसिक पोटेटो स्टाटर अब आपको इसे किस सॉस भी टॉस करना है इस इस एंटाइल आपको बना लिया जाए तो चिली गालिक और बनाने के लिए सिबसे पहले तो मैं यहां एक पान में और गरम करने के लिए चड़ा दे रही हूं आपको त्री तेबल स्पून ऑफ और यहां एक बोल में मैं ले लूँगी थोड़ा कश्मीरी रेड चिली पावडर एक टीस् स्पून सोय सॉस सॉल्ट तू टेस्ट कीबिंग इन माइंड कि हमारे पुटेटो स्टार में नमाद बिलको नहीं है इसके साथ आप करूंगी इसमें यह फाइन चॉप किया हुआ स्प्रिंग अनियन ग्रीन्स भी और जब अच्छे से गरम हो जाएगा तब मैं आट साथ तेल भी अच्छे से गरम हो जाएगा ग्यास को कर देंगे बन और इमीजियेटली इसे हम पोर कर देंगे अपने बोल में ओवर ओल्ट अपने पोटेटो स्टार्ट के उपर तॉस दीज विद लाइट हैंड अब इन्हें सर्व करते हैं एक प्लेट प्लेट और जैसे में आप से कहा दिस इस फार फार बेटर देन एनी पास्ता एनी नूडल दाट यू में आप तेस्टेड अब गानिश करते हैं इसे और धोड़े से चॉप्ट स्प्रिंग अनियंस के साथ देखा अपने हो गया ना जटपट से इतना दिलिश्यस सा एक स्टार्ट जो बना है केवल दो बेसिक इंग्रेडियंट के साथ सॉस्त जैसे मैं आप से कहा आपके मर्दी अब इसे आप ट्राइ कीजिए और मुझे जरू बताएगा कि आपके फामिली मेंबर्स को ये जटपट वाला कोरियन स्टार्टर कैसा लगा प्राइब ट्राइब आपके जरू झाला है झाला है